हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स जिस वीडियो को हम लोग कंटिन्यू कर रहे थे उस वीडियो में टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से उसे डिसकनेक्ट करना पड़ा। तो हम लोग कंटिन्यू करते हैं थर्टी फाइव क्वेश्चन से। जो यहाँ पे पैंतीसवां क्वेश्चन है उसमें कह रहा है कि ईस्ट ईस्ट इंडिया कंपनी के निर्माण के समय इंग्लैंड का शासक कौन था? जब ईस्ट इंडिया कंपनी बनी हुई थी उस समय इंग्लैंड का शासक कौन था? एलिजाबेथ प्रथम। ओके, तो इसका आंसर ये हो जाएगा, ये हो जाएगा फर्स्ट वाला। उसके आगे कंटिन्यू करते हैं। छत्तीस में लिखा है ईस्ट इंडिया कंपनी को आ, के नाम से जाना जाता था। तो ईस्ट इंडिया कंपनी को किस नाम से जाना जाता था? तो यहाँ पे जॉन कंपनी हो जाएगा। Question number thirty seven, East India company का गठन कब हुआ? तो सोलह सौ में ईस्ट इंडिया कंपनी का गठन हुआ था। थर्टी एट थर्टी एट में लिखा है ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने खुद को भारत में किस दौरान स्थापित किया? तो 1600 से लेकर के 1612 में। Question number thirty nine, East India company में भारत में व्यापार चौकियों की स्थापना किसने की, स्थापना के लिए यानी कि ईस्ट इंडिया कंपनी को किसने अधिकार दिया? तो किसने दिया? महारानी एलिजाबेथ ने दिया। ओके, तो यहाँ पे ये हो जाएगा। ये आरआरबी में इस तरीके से लिखा भी है, कब कब पूछा गया। अंग्रेजों ने भारत में अपनी पहली फैक्ट्री कहाँ पे स्थापित की? तो पहली फैक्ट्री सूरत में स्थापित की। Okay, question number forty one, अंग्रेजों ने अपना पहला व्यापारिक केंद्र कहाँ बनाया? तो पहला व्यापारिक केंद्र कहाँ पे बनाया? सूरत में बनाया, जहाँ पे उनकी पहली फैक्ट्री खुली हुई थी। निम्नलिखित यूरोपीय व्यापारिक कंपनियों में किसने सूरत में सर्वप्रथम अपना जो है व्यापारिक कारखाना, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? अंग्रेजों ने, ब्रिटिश ने। फोर्टी थ्री, वर्ष 1613 में अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी को कहाँ का कारखाना व्यापार स्थल स्थापित करने की अनुमति मिली? तो यहाँ पे कौन सा हो जाएगा? 1613 में कहाँ पे मिला हुआ? तो 1613 में एक्चुअली में होता क्या 1611 और 1612 में। तो 1611 में एक टेम्परेरी क्या होता है, एक मछलीपत्तनम में खुलती है उनकी फैक्ट्री, लेकिन उसके बाद होता क्या है 1612 में <clears throat> जो अंग्रेज होते हैं पुर्तगालियों को क्या कर देते हैं, हरा देते हैं। ठीक, तो पुर्तगालियों को हराने के बाद फिर वो 1613 में सूरत में अपनी परमानेंट फैक्ट्री ओपन करते हैं। चवालीस नंबर पे देखते हैं। चवालीस नंबर में लिखा हुआ है कि सूरत में अंग्रेजों को 1613 में कारखाना लगाने का फरमान जहांगीर ने किस कारण से जारी किया हुआ था? तो ये सारी कंडीशंस को देख लेते हैं कि यहाँ पे क्या हुआ। अंग्रेजों ने पुर्तगाली बेड़ों को पराजित किए जाने के बाद जो मैंने अभी डिस्कशन किया वही हो गया। अब यहाँ पे लिखा पैंतालीस नंबर पे, निम्नलिखित ब्रिटिश कंपनियों में से किसे किसे भारत में व्यापार करने का पहला अधिकार पत्र प्राप्त हुआ? तो किसे? लीवेंट फैक्ट्री को। एक्चुअली में लीवेंट जो है सबसे पहले आई हुई थी, उसके बाद जो है East India company, British East India company जो है फैक्ट्री बनी हुई थी।
अब यहाँ पे भारत में अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी की प्रथम प्रेसिडेंसी कहाँ पे थी? तो कहाँ पे थी? ये मद्रास हो जाएगा प्रथम प्रेसिडेंसी, यानी जितने सूरत के पहले सूरत था, फिर उसके बाद कंट्रोलिंग पावर जो थी वहाँ पे फोर्ट सेंट जॉर्ज एक जो है फैक्ट्री हुई थी सूत्र कहाँ पे? यहाँ पे, जिसका एक था वहाँ पे जो भी उसको मद्रास को निर्माण करने वाला जिसको बोलते हैं फ्रांसिस मार्टिन, तो इसके यानी कि इसके ही कंट्रोलिंग में सब कुछ था। <clears throat> क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन, अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी ने मद्रास को पट्टे पर किस वर्ष लिया? तो इसको भी देखते जो पट्टे पे सोलह सौ उनतालीस में क्या किया उसने, मद्रास को पट्टे पर लिया हुआ था, ठेके पर लिया था। भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी की सत्ता जमाने से पहले भारत किस, किससे बने मुलायम कपड़ों का निर्यात करता था? तो यहाँ पे हो जाएगा सूती, यानी सूती और रेशम के बने हुए, यानी कि ईस्ट इंडिया कंपनी की जो सत्ता है ये ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को यानी ये इस्टेब्लिश होने से पहले तो क्या करते थे, सूती और रेशम, ठीक है। उनचास में लिखा निम्नलिखित में से कौन सा भारत आने वाला पहला व्यापारी, क्या लिखा हुआ, पहला, पहला अंग्रेज जहाज था? तो यहाँ पे कौन सा जहाज हो जाएगा, ये जो सी नंबर पे है रेड ड्रैगन, और जो है हेक्टर जहाज से आने वाला विलियम हॉकिंस था, ये हो जाएगा हेक्टर, ठीक। ये विलियम हॉकिंस महोदय आए हुए थे इससे, तो इसको भी मैं बता देता हूँ, विलियम हॉकिंस, विलियम हॉकिंस, ये हो जाएगा Hawkins, Hawkins, okay, William Hawkins. निम्नलिखित किलों में से ब्रिटिश ने किसका सबसे पहला निर्माण किया हुआ था? तो यहाँ पे जो है फोर्ट सेंट जॉर्ज जो है, जिसके बारे में भी मैंने बताया हुआ, ये हो जाएगा। फोर्ट सेंट जॉर्ज किस राज्य में स्थापित है? तो कहाँ पे है? अब मद्रास है, तो मद्रास को किस नाम से जानते हैं? तमिलनाडु के नाम से जानते हैं। फिफ्टी टू निम्नलिखित में से जिस एक शासक ने ईस्ट इंडिया कंपनी को दीवानी प्राप्त की वह था, कौन था शासक था? तो वो था शाह आलम द्वितीय, ठीक। तो ये हो जाएगा यहाँ पे। अब हम लोग जब शाह आलम द्वितीय यानी कहने का मतलब ये है, जब हम लोग उत्तर मुगल शासक पढ़ेंगे तो वहाँ पे डिटेल से सब कुछ पढ़ेंगे, ओके। अब यहाँ पे लिखा हुआ सम्राट शाह आलम द्वितीय ने ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल, बिहार तथा उड़ीसा की दीवानी कब प्राप्त की? तो यहाँ पे जो हो जाएगा जो ये बारह अगस्त उन्नीस सत्रह सौ पैंसठ में प्राप्त की, दी यानी कि दीवानी, दीवानी। किस गवर्नर जनरल के कार्यकाल में ईस्ट इंडिया कंपनी को शहंशाह शाह आलम द्वारा बिहार यानी कि किस कौन उस समय गवर्नर जनरल कौन था? तो यहाँ पे कौन था? लॉर्ड क्लाइव थे, ओके। फिफ्टी फाइव निम्नलिखित व्यापारी शक्तियों में से सत्रह सौ सत्रह में चुंगी अदा करने की छूट दी गई, तो किन्हें दी गई? यानी कि अंग्रेजों को। निम्नलिखित में से सीमा शुल्क मुक्त की स्वीकृति प्राप्त हुई तो किसे? ब्रिटिश, यानी वही जो अंग्रेज थे।
कुछ फिफ्टी सेवन में है ईस्ट इंडिया कंपनी को सबसे पहले किसने सीमा शुल्क यानी के बदले तीन हज़ार सालाना अदा करने की छूट दे दी गई? तो राजकुमार सुजा। निम्नलिखित में से कौन से स्थान पर ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन काल में शासन काल में प्रमुख औद्योगिक केंद्र नहीं थे? तो व्यापारिक और ये यानी सब थे, लेकिन इलाहाबाद और ग्वालियर नहीं थे। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने मुंबई किससे लिया? तो किससे लिया? पुर्तगालियों ने से लिया, जब शादी हो जाती है कैथरीन से। निम्नलिखित में से किस अंग्रेज अधिकारी ने पुर्तगालियों को सौली, यानी सौली है या सौली भी है आ, के स्थान पर हरा दिया? तो यहाँ पे क्या होता है, आ, दो होते हैं, एक तो विलियम्स, एक होता है थॉमस वेस्ट होता है, कैप्टन वेस्ट होता है, और उसके साथ भी एक होता है मार्टिन होता है, ठीक। तो यहाँ पे उसका नाम नहीं दिया है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा। अब बेदरा के युद्ध में अंग्रेजों ने किस शक्ति को कुचल डाला? तो किसको कुचल डाला? डच को कुचल डाला, ठीक, लगभग सत्रह सौ उनसठ में, ठीक। या यहाँ पे बेदरा का युद्ध कब हुआ? सत्रह सौ उनसठ, पाँच नौ, ठीक, इसको नोट डाउन कर लीजिएगा। प्रारंभ में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का लक्ष्य क्या था? क्या लक्ष्य था? व्यापार करना ही था, भूभाग नहीं था, केवल व्यापार करने का इनका एकमात्र उद्देश्य था। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री, पुर्तगालियों को के विरुद्ध अंग्रेज की सफलता में, अंग्रेजों की सफलता में यानी कौन से कारण नहीं थे? तो कौन सा कारण था? मुगलों और अंग्रेजों के बीच, यानी ये कहने मतलब ये अगर पारस्परिक संबंध होते तो क्यों फिर लड़ाई ही क्यों होती? विरुद्ध भाई भाईचारे का जो है अपना एक वो अपनाते और आगे जो है मिलजुल के व्यापार करते, लेकिन ऐसा नहीं था, ठीक। ये सारे सही हैं, ये सारे सही हैं। चौंसठ, निम्नलिखित कंपनी को सेना की पश्चिमी जो कंपनी थी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को पश्चिमी प्रशिक्षण मिला हुआ था तथा उनके पास, अब यहाँ पे सॉरी इसको थोड़ा सा ये यहाँ से पढ़ना है, भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी की सफलता का राज क्या था? यानी पहला भी सही है, आधुनिक हथियार भी थे, उन्हें जो है वहाँ का वेस्टर्न ट्रेनिंग मिली हुई थी। भारत में राष्ट्रीय भावना की कमी थी, यानी एकता नहीं थी, राष्ट्रीय एकता नहीं थी। भारतीय सैनिकों में राष्ट्रीय भावना का अभाव था, जिसके फलस्वरूप उन्हें कोई भी उन्हें अच्छा वेतन दे, इस यानी कि वो सोचते थे अच्छा वेतन सही भी बात थी, अच्छा वेतन उनको मिलता नहीं था, जिससे कि दिमाग में तरह तरह की जो है विचार उपजते रहते थे। तो यहाँ पे डी ही सही होगा, उपरोक्त तीनों। पैंसठ नंबर में लिखा हुआ है, भारत में ब्रिटिश शासन के आरंभ में दुर्गीकृत फैक्ट्री का प्रयोजन किसकी रक्षा करना था? तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यूरोप को भेजने हेतु संग्रहित माल गोदाम, ये था। <clears throat> छाछठ, निम्नलिखित में से किसे भारत में फ्रांसीसी कंपनी, अब फ्रांसीसी के बारे में देख लें, फ्रांसीसी कंपनी का संस्थापक माना जाता था। तो यहाँ पे जो लुई फोर्टीन था, लुई फोर्टीन ये राजा साहब थे, उनके मंत्री थे कोलबर्ट, तो ये इनको श्रेय जाता है। French French East India company की स्थापना किस साल हुई? सोलह सौ चौंसठ में हो गई, ये बी वाला सही हो जाएगा।
भारत में फ्रांसीसियों ने अपना सबसे पहला कारखाना कहाँ पे खोला? तो कहाँ पे खोला हुआ था? सूरत में खोला था। फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना, फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना किसके? लुई चौदहवें के शासनकाल में, जिसको मैंने अभी इससे पहले बताया हुआ है। फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी का निर्माण किसके शासनकाल में हुआ? तो लुई चौदहवें के स्थान में, शासनकाल में हुआ। भारत में पहली फ्रेंच फैक्ट्री कहाँ पे स्थापित हुई? तो कहाँ पे हुई? सूरत में हुई। फ्रांसीसियों ने सूरत में अपना पहला कारखाना और दूसरा कारखाना कहाँ पे डाला? तो दूसरा कारखाना यहाँ पे कहाँ पे डाला? तो मसूलीपत्तनम में डाला। ठीक। फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी ने पांडिचे पौंडीचेरी किससे पाया हुआ था? तो पौंडीचेरी किससे पाया हुआ था? तो यहाँ पे गोलकुंडा के शासक थे, बीजापुर के सुल्तान थे, डचों से छीन करके। तो यहाँ पे ये जो है, यानी किससे पाया हुआ था? एक तो चंद्रनगर के राजा थे। तो चंद्रनगर जो है वो कहाँ पे? बीजापुर साउथ में पड़ता है। और <clears throat> स्वतंत्रता से पूर्व निम्नलिखित में से कौन सी एक फ्रांसीसी कॉलोनी नहीं थी? तो कौन सी फ्रांसीसी कॉलोनी नहीं थी? तो जो पटना की है वो स्वतंत्रता से पूर्व नहीं थी। निम्नलिखित यूरोपियनों में से कौन सा एक स्वतंत्रता पूर्वक भारत में व्यापार, स्वतंत्रता पूर्वक भारत में व्यापारी के रूप में सबसे अंत में आए? तो यहाँ पे हो जाएगा, यानी कहने मतलब फ्रांसीसी। स्वतंत्रता पूर्वक भारत में व्यापारी के रूप में पूरी तरीके से, उन, उनका और कोई उद्देश्य नहीं था। फ्रांसीसी दक्कन में शक्ति स्थापित करने में असफल रहे क्योंकि क्योंकि अंग्रेजों की फौज जो है शक्तिशाली थी, यही सही हो जाएगा। कर्नाटक युद्ध किसके किसके बीच में हुए? तो फ्रांसीसी और अंग्रेजों के बीच में हुए। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? फ्रांसीसी और अंग्रेजों के बीच में हुए, ये हो जाएगा। अठहत्तर में लिखा है, प्रथम कर्नाटक युद्ध के बाद किसको डुप्ले द्वारा हैदराबाद में तैनात किया गया? तो बूसी के द्वारा जो है एक फ्रांसीसी जो है ये गवर्नर था। नीचे दिए गए यूरोपियनों में से किसने भारतवर्ष में प्रथम कर्नाटक युद्ध भड़का दिया? तो किसने भड़का दिया? ऑस्ट्रेलिया का जो, यानी ये क्या था, जैसे वहाँ पे हम लोगों ने तत्कालिक कारण पड़े हुए थे, एक स्थायी कारण पड़ा हुआ था, तो एक ये क्या था, ये स्थायी कारण था। कर्नाटक के नवाब के पद पर फ्रांसीसियों ने किसकी सहायता ली? किसकी सहायता की कर्नाटक के नवाब के पद पर जो रहा होगा, तो चंदा यानी चांदा साहब की जो है सहायता की हुई थी फ्रांसीसियों ने। कर्नाटक, प्रथम कर्नाटक युद्ध के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। और ये कब हुआ? छियालीस अड़तालीस लिखा हुआ है, छियालीस और में आरंभ हुआ, अड़तालीस में, यानी पहला यानी एकदम सही है। अब यहाँ पे <clears throat> सारे देख लेते हैं, जो यहाँ पे जो सी है, सी का मतलब एक दो चार, तीसरा वाला गलत है, तीसरा वाला गलत है और बाकी के बाकी क्या है, सब सही है। ये पहला सही है, दूसरा सही है, चौथा सही है।
क्वेश्चन नंबर 82 लिखा है, लुई बोर्दोने ने इस स्थान पर गवर्, किस स्थान पर गवर्नर था? तो इनमें से कोई, यानी इनमें जो दिए हैं किसी भी जगह पर नहीं था। वांडीवास का युद्ध किसके किसके बीच में लड़ा गया? तो अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के बीच में लड़ा गया था, तो ये तो श्योर ही है। वांडीवास का युद्ध 1760 में हुआ, तो क्या हुआ? ब्रिटिश ने फ्रेंच को हरा दिया, तो यहाँ से ये हो जाएगा। और जब वांडीवास का युद्ध हुआ था तो वहाँ पे अंग्रेजों का जो कैप्टन था वो कौन था? लाली था, इसको याद रखिएगा, लाली, ठीक। वांडीवास युद्ध में इंग्लिश सेना ने किसको हराया? तो फ्रांसीसियों को हरा दिया। निम्नलिखित युद्ध में से किस युद्ध में अंग्रेजों ने फ्रांसीसियों को पूरी तरीके से परास्त कर दिया? तो कौन सा था? वांडीवास का युद्ध था। भारत में आंग्ल फ्रेंच शत्रुता में निम्नलिखित कौन सा कार, कौन सी लड़ाई निर्णायक सिद्ध हुई? तो वांडीवास की। इसी के बाद फ्रांसीसियों का अस्तित्व खतरे में आ गया। निम्नलिखित में से किस एक ने भारत में फ्रेंच के भाग का निर्माण कर दिया? तो वांडीवास का युद्ध। इसके साथ भारत में ब्रिटिश को फ्रांसीसी चुनौतियों का अंत हुआ, तो वही चीज है वांडीवास बार बार आ रहा है। उक्त फ्रांसीसी सेनापति का नाम बताइए जो 1760 में, तो यहाँ पे क्या था? काउंटर लाली हो गया ये, जिसको हमने, हम लोगों ने भी बताया। 91 निम्नलिखित में कौन सा प्रथम यूरोपियन व्यक्ति था जिसने भू क्षेत्र अर्जित करने के लिए के उद्देश्य से भारतीय राजाओं के झगड़ों में भाग लेने की नीति आरंभ की? तो कौन था? डुप्ले था। तो ये क्या था? सहायक नीति के लिए, सहायक संधि के लिए भी फेमस था डुप्ले। डुप्ले कौन था? फ्रांसीसी था। भारत में यूरोपियन शक्तियों के प्रवेश के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो कौन सा सही नहीं है? पुर्तगालियों ने चौदह सौ निन्यानवे में गोवा पर कब्जा किया, ये गलत है, ठीक। चौदह सौ निन्यानवे नहीं होगा, पंद्रह सौ दस होगा, ठीक। बीजापुर के सुल्तान से क्या है, गोवा प्राप्त हो जाता है। अब यहाँ पे कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा एक सही है? तो डचों, कौन सा सही है? डचों ने पुर्तगालियों को पराजित किया था और आधुनिक कोच्चि में इन्होंने जो है फोर्ट विलियम्स का निर्माण कराया, जो फोर्ट विलियम्स था। 94 सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलाइए, ए बी सी डी एक दो तीन चार, तो इसको मिलाना है। कहने मतलब ये है कि पौंडीचेरी को किस नाम से जानते थे, और यहाँ पे जो बी है ए का टू हो जाएगा, पौंडीचेरी मतलब फ्रेंच, ठीक। आ, सबसे पहले ये हो जाएगा, इसको हम लोग देख सकते हैं, एक हो जाएगा, ए का मतलब जो है कह रहा है कि सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलाना है और जैसे इनकी पौंड यानी फ्रेंच जितने भी थे उनकी कंपनियाँ कहाँ पे थी, पौंडीचेरी में, ठीक। फिर उसके बाद कह रहा है कि डच जो थे, डच ने कहाँ पे खोला हुआ था, डच हो जाएगा, क्या हो जाएगा, अब गोवा, तो गोवा क्या हो जाएगा, पुर्तगीज हो जाएगा, तो ये हो जाएगा A three, sorry B three, तो ए टू बी थ्री देख लीजिए किसमें मिल रहा है, ए टू बी थ्री इसमें मिल रहा है सी वाले में, तो ये वाला सही हो जाएगा, सॉरी बी वाला सही हो जाएगा। ओके, 95 में कह रहा है कि निम्न, फिर यहाँ पे सूचियों को मिलाना है। अब यहाँ पे अलग-अलग उनकी फैक्ट्रियाँ बनी हुई हैं, तो उन फैक्ट्रियों को क्या करेंगे हम लोग मिलाएंगे। तो यहाँ पे क्या कह रहा है कि फोर्ट सेंट डेविस, तो ये क्या है, कडलोर हो जाएगा। तो यहाँ पे ए टू, ए टू किस में है, तो ए टू यहाँ पे सी में है, तो यहाँ से देख सकते हैं हम लोग सी वाला जो ऑप्शन हो जाएगा वो सही हो जाएगा ये। ओके, अब यहाँ पे इसको भी मिलाना है, सुमे, सही सुमेलित कीजिए। तो सही सुमेलित करने के लिए कह रहा है वांडीवास का युद्ध जो है फ्रांसीसी विरुद्ध ईस्ट इंडिया कंपनी, और बक्सर का युद्ध मीर जाफर, तो यहाँ पे तो पहला ही हो जाएगा, ठीक है। वांडीवास का युद्ध जो है फ्रांसीसी और अंग्रेजों के बीच में हुआ था। 97 यहाँ पर भी सुमेलित करना है। प्रथम कर्नाटक जो है किसके किसके बीच में हुई, तो यहाँ पे जो पेरिस की संधि होती है, और पेरिस की संधि क्या होती है, यहाँ से हम लोग देख सकते हैं अलग अलग, जैसे कि ये एक्सला चैपल की संधि है, और फिर उसके बाद यहाँ से जैसे कि अगर हम लोग देखें प्रथम कर्नाटक युद्ध किसके किसके में जो है उसके संधियाँ कौन कौन सी होती है, जो प्रथम कर्नाटक युद्ध होता है वो एक्सला, ये जो प्रथम कर्नाटक युद्ध होता है वो किस संधि के बाद जो है एक्सला चैपल, ये ए फोर, और फिर उसके बाद ए फोर किस में दिखाई दे रहा है, सी में दिखाई दे रहा है। अब इसके बाद बी देखते हैं, तृतीय कर्नाटक युद्ध जो होता है वो आ, किसके किसके पेरिस की संधि से जो है समाप्त होता है। तो यानी कहने मतलब ये है कि ए फोर और बी वन, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा ए फोर बी वन, ये सी वाले में सही है, तो यहाँ से ये हो जाए सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। निम्नलिखित निम्न यूरोपीय शक्तियों ने भारतीय व्यापार में समय समय पर प्रवेश किया, तो कौन सबसे पहले कौन सी आई, पुर्तगाली आई, नंबर एक पर आए, तब उसके बाद कौन आए, फिर डच आए, नंबर दो हो गए, फिर उसके बाद आ, नंबर तीन पे ब्रिटिश आए, फिर नंबर चार पे ये फ्रांसीसी है। तो कहने का मतलब ये है कि एक आ, सबसे कहने मतलब एक एक दो तीन, एक ये हो जाएगा सबसे पहले एक दो तीन चार, कहने मतलब सीरियल से ही हो जाएगा, एक दो तीन चार बस अरेंज करना है। तो यहाँ से कौन सा हो जाएगा, एक दो तीन चार, बी वाला सही हो जाएगा, ठीक। कौन सा, सॉरी बी नहीं होगा, यानी सीरियल हमको देखना है, सॉरी सीरियल कहने मतलब ये है कि सबसे पहले सीरियल कौन, सबसे पहले कौन आया, सबसे पहले ये आए, चार आए, ठीक। और फिर उसके बाद कौन आया, डच यानी चार दो हो गए, फिर उसके बाद क्या है, चार दो एक तीन, बयालीस तेरह, बयालीस तेरह किसमें मिल रहा है, तो बयालीस तेरह मिल रहा है ए वाले में, ओके।
अब यहाँ पे 99 में कह रहा है कि सूची को जो है कूट से सही जो है मैच करना है, तो पौंडीचेरी, पुर्तगीज, गोवा। तो यहाँ नहीं कहने मतलब ये है कि गोवा किससे, गोवा किन से रिलेटेड था, गोवा पुर्तगीज से रिलेटेड था, तो बी थ्री, तो बी थ्री किसमें मिल रहा है, बी थ्री जो है बी वाले ऑप्शन मिल रहा है, तो बी वाला ऑप्शन जो है यहाँ पे सही हो जाएगा। यहाँ पे बी देख लीजिएगा, ठीक, एक देख लेंगे तो मैच हो जाएगा। फिर यहाँ पे लिखा है फ्रांसीसी क्रांति किस वर्ष हुई, तो फ्रांसीसी क्रांति किस हुई, सत्रह सौ नवासी ईस्वी में हुई फ्रांसीसी क्रांति। असम में सर्वप्रथम चाय की कंपनी की स्थापना कब हुई, तो अठारह सौ उनतालीस में चाय की कंपनी की स्थापना, यानी जो असम है वहाँ पे चाय, असम चाय के लिए फेमस है, तो अठारह सौ उनतालीस में, ओके। 102 और लास्ट क्वेश्चन है कि 18वीं शताब्दी के अंत में भारत के किस भाग में यूरोपीय ईसाई मिशनरीज अधिक थी, तो यहाँ पे कौन हो जाएगा, बंगाल और असम में ईसाई मिशनरीज 18वीं शताब्दी कहने मतलब 1700 समथिंग जब लगने लगा था और उसके अंत में यानी कि 19वीं शताब्दी लगने से पहले, जस्ट पहले ईसाई मिशनरीज सबसे अधिक किस स्थान पर थी, बंगाल और असम में थी। तो फ्रेंड्स ये जो लेक्चर है, जो इससे पहले भी एक पार्ट मैंने बनाया हुआ है और आज ही बनाया, थोड़ी देर पहले ही बनाया हुआ था, तो उसमें मुश्किल से वहीं तीस पैंतीस क्वेश्चन हुए, तो उसके बाद मैंने कंटिन्यू किया और ये 102 क्वेश्चन तक हम लोग कंप्लीट किए हैं। आई होप आप लोगों को समझ में आए हुए होंगे। इस क्वेश्चन, जितने भी क्वेश्चन दिए उनके भी आंसर भी इसमें प्रोवाइड हैं। मैं डिस्क्रिप्शन में इस पीडीएफ का लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, आप लोग वहां से जा कर के पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। और किसी भी क्वेश्चन में किसी भी प्रकार का कोई डाउट है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। और वीडियोस को देखते रहें, लाइक करते रहें, चैनल को सब्सक्राइब करते रहें, शेयर करते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you, take care, bye.